हे गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope you are doing well. I am Sandeep, welcome to C circle. तो हम आज डिस्कस करेंगे ये जो डीएससी यानी ध्येय IAS का टेस्ट सीरीज है, ठीक है। ये मेरिट टेस्ट था, मेरिट टेस्ट था, ठीक है। ये टेस्ट नंबर फर्स्ट था, तो इसी को हम लोग सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। और कल एक्चुअली क्या हुआ था कि जो मतलब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था, तो रिकॉर्ड करते करते जो है आ, हमारे सिस्टम की बैटरी डाउन हो गई थी, ठीक है। तो वो मतलब उतना ही रिकॉर्ड हो पाया था उसे, इसीलिए मैंने दोबारा उसको रिकॉर्ड नहीं किया, ठीक है। तो मैंने उतना ही लोड अपलोड कर दिया, क्योंकि मैंने कहा था कि आप लोगों के लिए वो आएगा टेस्ट, ठीक है। तो आज हम क्या करेंगे, इसमें लगभग लगभग हम साठ से पैंसठ क्वेश्चन इसमें कवर करेंगे, क्योंकि मेरा टारगेट है कि एक टेस्ट को तीन पार्टों में डिवाइड करना, मतलब पचास पचास के क्वेश्चन मैं इसमें रखूँगा, ठीक है। तो तीन पार्टों में हमारा पूरा वीडियो हो जाएगा एक टेस्ट सीरीज़ का, ठीक है। तो इस प्रकार हम आ, हमको बोरियत भी नहीं महसूस होगी और हमारा टेस्ट भी सॉल्व हो जाएगा। और हफ्ते में हम लोग दो टेस्ट भी कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। तीन दिन में एक टेस्ट, ठीक है। तो डेली एक वीडियो आएगा इसका, तो आप लोग इस तरह एंजॉय कर सकते हैं इसको, ठीक है। और जो है इसको यही बताना था। और कुछ लोग, कुछ बच्चे कह रहे हैं कि एक्चुअली जो है कि सर जो इनसाइड का टेस्ट चला रहे हैं और विजन का चला रहे हैं उसे बंद मत करिएगा। तो देखो, परेशान मत हो, कोई चीज़ बंद नहीं होगी, सारी चीज़ें आपको इस चैनल पे प्रोवाइड होंगी, ठीक है। तो उसको मैं पूरा डिस्कस करूँगा। हाँ, कुछ आगे पीछे थोड़ा सा हो जाएगा एक हफ्ते में, जब तक मतलब सब चीज़ें मैनेज नहीं हो जाती कि कहाँ किस टाइम पे आ, किसी, जब तक वीडियो का टाइम फिक्स नहीं हो जा पा रहा है, ठीक है, तब तक थोड़ी सी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है, लेकिन वीडियो आपको सारे मिलेंगे, ठीक है। तो आप लोग निश्चिंत रहिए, वो सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो जो है कल का वीडियो मैं नहीं इसमें डाल पाया था, जो IAS वाला था, ठीक है, इनसाइड का डालना था, तो आ, कल से आएगा आपका, प्रॉपर आएगा। लेकिन बस थोड़ा सा आप लोग ये बताइए कि आप लोगों को टेस्ट ये PCS वाला किस कितने टाइम टेस्ट चाहिए, ठीक है, और जो विजन का और इनसाइड का आता है वो टेस्ट कितने टाइम चाहिए, ठीक है। तो वो टाइम फिक्स एक बता दीजिए, उसी टाइम मैं उसको डाल दिया करूँगा, ठीक है। तो ये आप लोग बताइएगा थोड़ा सा, ठीक है, क्योंकि मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि कितने टाइम कौन सा टेस्ट डालूँ, ठीक है। तो ये जिम्मेदारी आप लोगों की है, आप लोगों को बताना है इसमें, ठीक है। तो हमारा 25 क्वेश्चन कल रिकॉर्ड हो पाया था, उसके बाद हमारा जो है ये डिस्ट्रॉय हो गया था वीडियो, ठीक है। तो इसको हम आज 26 से कवर करेंगे और 90 क्वेश्चन तक हम लोग इसमें सॉल्व करेंगे, ठीक है। और 60 क्वेश्चन कल बचेंगे, तो कल वाले वीडियो में 60 क्वेश्चन आ जाएंगे हमारे, ठीक है। तो पूरा हमारा कंप्लीट हो जाएगा तीन दिन में एक टेस्ट, ठीक है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर 26 पे। तो इसमें कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन से बेमेल है, ठीक है।
तो हमें हमें इसमें बेमेल बताना है कि कौन से हैं, ठीक है। तो इसमें झील और नगर दिए हुए हैं, तो उनके बारे में हमको बताना है। तो अथाबास्का झील की बात करें तो यूरेनियम सिटी, और जो ये ग्रेट बियर जो झील है ये पोर्ट रेडियम जो है, ठीक है। और ग्रेट स्लेव झील की बात करें तो येलो नाइफ सिटी जो है, ठीक है, तो इसके किनारे बसी हुई है। तो देखो ये तीनों स्टेटमेंट सही है, क्योंकि अथाबास्का झील है ये कनाडा में, ये तीनों की तीनों कनाडा में झील पड़ती हैं, ठीक है। और अथाबास्का के किनारे यूरेनियम सिटी बसी हुई है, ठीक है, नगर है। और ग्रेट बियर झील के किनारे ये पोर्ट रेडियम है, और ये ग्रेट स्लेव झील जो है इसके समीप जो सिटी है वो येलो नाइफ है, ठीक है। तो ये तीनों स्टेटमेंट हमारे सही हैं, तो ए वाला ऑप्शन इसका सही हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है ट्वेंटी सेवन, तो इसमें कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन सी नदियां एक मध्य प्रदेश में विंध्य पर्वत श्रृंखला से निकलती हैं और उत्तर प्रदेश में यमुना नदी में मिल मिलती हैं, ठीक है। तो ए ऑप्शन है बेतवा, बी है केन, और सी है तुम्हारी सोन नदी, और डी है कोसी। तो इसमें देखो जो बेतवा नदी होती है ये क्या होती है कि जो ये विंध्य पर्वत होता है इससे निकलती है और यमुना नदी में फिर मिल जाती है, ये हमीरपुर के पास, ठीक है। तो हमारा ए वाला ऑप्शन सही हो गया। नेक्स्ट है हमारा ट्वेंटी एट क्वेश्चन नंबर, तो इसमें कहा गया कि सूची एक को सूची दो से मिलान करना इसमें है, ठीक है। तो इसमें अमृत क्रांति है और ऊर्जा एवं उर्वरक, जो अमृत क्रांति है वो ऊर्जा एवं उर्वरक उत्पादन से संबंधित है। और भूरी क्रांति की बात करें तो नदी जोड़ो परियोजना से है। और ये सुनहरी क्रांति की बात करें तो फल उत्पादन से है। और डी है हमारा रजत क्रांति की बात करें तो अंडा उत्पादन से है। तो देखो रजत क्रांति के अंतर्गत अंडा का उत्पादन होता है और सुनहरी क्रांति के अंदर अंतर्गत ये फल उत्पादन होता है, यानी गोल्डन रिवोल्यूशन के अंतर्गत। लेकिन अगर भूरी क्रांति की बात करें तो इसमें ऊर्जा जो ऊर्जा एवं उर्वरक उत्पादन आता है, और अमृत क्रांति में ये नदियां जो जोड़ी जा रही हैं एक दूसरे से, ठीक है, तो इसे अमृत क्रांति के नाम से इसे जाना जाता है। तो हमारा जो दो एक और तीन चार हमारा स्टेटमेंट सही होना चाहिए, तो दो एक तीन चार, ठीक है, तो हमारा ए वाला ऑप्शन इसका सही हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर, थोड़ा सा मुझे लग रहा है इसे बड़ा कर लेना, हाँ थोड़ा सा बड़ा करते हैं तो अच्छा रहेगा ये, अब सही है, ठीक है। तो नेक्स्ट है हमारा ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन नंबर, तो इसमें पूर्व के ग्रेट ब्रिटेन के उपनाम से जाना जाता है, तो कौन सा कंट्री पूर्व के ग्रेट ब्रिटेन के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो ए ऑप्शन है हमारा ऑस्ट्रेलिया है, बी है जापान है, सी है सिंगापुर है, डी है दक्षिण कोरिया है। तो देखो ये जो पूर्व के ग्रेट ग्रेट ब्रिटेन के उपनाम से जापान को जाना जाता है, तो हमारा बी वाला ऑप्शन सही हो गया। और इसे जो सूर्योदय का शहर भी कहा जाता है और इसके साथ साथ निप्पन सिटी भी कहा जाता है इसको, है, ठीक है।
और जो फूलों का जो देश है, ठीक है, फूलों का देश भी इसको पुकारा जाता है। तो इसके कई नाम देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट है हमारा थर्टी क्वेश्चन नंबर, तो इसमें कहा गया कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो नो आमंडी लौह अयस्क क्षेत्र झारखंड में स्थित है। सेकेंड है कि मेसाबी उड़ीसा में स्थित है तथा यहाँ पर तांबा उत्पादन हेतु प्रसिद्ध है ये। तो ये देखो, ये जो कहा जा रहा है तो ये ये गलत है क्योंकि जो ये लौह अयस्क है, ये मेसाबी रेंज, ये आपको झारखंड में मिलेगी, ठीक है। तो ये गलत है, दोनों के दोनों स्टेटमेंट हमारे गलत हैं, तो हमारा इसका जो डी वाला ऑप्शन इसका सही हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा थर्टी वन क्वेश्चन नंबर, तो इसमें कहा गया कि निम्नलिखित बहुउद्देशीय परियोजनाओं में से कौन सी एक चिनाब नदी पर स्थित नहीं है, ठीक है। तो ए ऑप्शन है दुलहस्ती परियोजना है, बी है सलाल परियोजना है, डी है उड़ी परियोजना है और डी है हमारा कि बागिलहार परियोजना है। तो इसमें अगर बात करें तो देखो जो ये उरी परियोजना है ये आपको देखने को मिलेगी झेलम नदी पे। उरी और जो तुलबुल परियोजना है ये दोनों आपको देखने को मिलेंगी झेलम नदी पे, और ये दुलहस्ती हो गई, सलाल हो गई और बागिलहार ये आपकी चिनाब नदी पे देखने को मिलेंगी। तो इसमें ये हमारा सी वाला ऑप्शन सही हो गया कि ये चिनाब नदी पर नहीं स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी सेकेंड, तो इसमें कहा गया कि भारत के महान्यायवादी के संबंध में कौन सा स्टेटमेंट सही है, ठीक है। तो फर्स्ट है कि इसका कार्यकाल संविधान द्वारा सुनिश्चित किया गया है। सेकेंड है कि भारत के किसी भी क्षेत्र में किसी भी अदालत में महान्यायवादी को सुनवाई का अधिकार प्राप्त है। और थर्ड है कि महान्यायवादी को एक संसद सदस्य की तरह सभी भत्ते एवं विशेषाधिकार प्राप्त होते हैं। तो देखो ये हमारा थर्ड वाला स्टेटमेंट तो सही है, क्योंकि इसमें क्या होता है कि इसको जो संसद के सदस्य होते हैं, ठीक है, उन्हीं के समान इसे वेतन भत्ते जो प्राप्त होते हैं, ठीक है। तो ये तो हमारा स्टेटमेंट सही है और सेकेंड भी सही है, क्योंकि भारत के किसी भी क्षेत्र में अदालत में ये महान्यायवादी को सुनवाई का अधिकार प्राप्त होता है, लेकिन इसका जो कार्यकाल होता है ये संविधान में इसका कोई स्पष्ट इसका उल्लेख नहीं है। ये जो मतलब राष्ट्रपति जब तक चाहेगा, ठीक है, प्रेसिडेंट जब तक चाहेगा तब तक ये अपने पद पर रह सकता है, ठीक है। और इसका प्रोविज़न किया गया है आर्टिकल 76 के अंतर्गत, ठीक है। तो हमारा सेकेंड और थर्ड स्टेटमेंट सही है, तो हमारा ए वाला ऑप्शन इसका सही हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा थर्टी थ्री, तो इसमें कहा गया कि कुछ दशाओं में काम, शिक्षा और लोक सहायता के अधिकार का वर्णन किया गया है। तो ए ऑप्शन है मूल अधिकारों के अंतर्गत, बी है हमारा मूल कर्तव्यों के अंतर्गत, और सी है कि नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत और उपयुक्त सभी के अंतर्गत। तो इसमें अगर बात करें जो ये कुछ दशाओं में काम, शिक्षा, लोक सहायता पाने का अधिकार की अगर बात करें तो ये नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत किया गया है, ठीक है। तो हमारा सी वाला ऑप्शन सही है। और नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत जो आर्टिकल 21 है, तो आर्टिकल 21 में ये प्रोविज़न किया गया है, ठीक है। और ये नीति निर्देशक तत्व जो होते हैं ये किस पार्ट में, मतलब संविधान के किस पार्ट में है, तो इसका देखो ये फोर पार्ट में आपको देखने को मिलेंगे 36 से इक्यावन तक इनके आर्टिकल देखने को मिलेंगे। 36 से इक्यावन तक ये नीति निर्देशक तत्व हैं इसमें, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा थर्टी फोर, तो इसमें कहा गया कि निम्नलिखित कथनों में से कौन से भारत के राष्ट्रपति के संदर्भ में सत्य है? तो राष्ट्रपति के निर्वाचन में संसद के मनोनीत सदस्य भाग नहीं लेते हैं। सेकेंड है कि राष्ट्रपति के पद के लिए लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता होनी चाहिए। तो देखो सेकेंड स्टेटमेंट सही है, क्योंकि राष्ट्रपति का जो पद होता है उसकी, उसके लिए क्वालिफिकेशन होती है कि लोकसभा का जो सदस्य होता है उसके निर्वाचित होने की योग्यता उसे उसके पास होनी चाहिए। लेकिन ये फर्स्ट वाला स्टेटमेंट जो कहा गया है कि मनोनीत सदस्य भाग नहीं लेते हैं, तो ये भी हमारा सही है, क्योंकि जो मनोनीत सदस्य होते हैं वो राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेते हैं, लेकिन जो उपराष्ट्रपति का चुनाव होता है तो उसमें ये मनोनीत और निर्वाचित दोनों भाग लेते हैं, ठीक है। लेकिन राष्ट्रपति के जो निर्वाचन में बात करें तो केवल जो तुम्हारे निर्वाचित सदस्य होते हैं, ठीक है, वही भाग लेते हैं। तो हमारा दोनों स्टेटमेंट ये सही है, तो हमारा सी वाला ऑप्शन इसका सही हो गया। नेक्स्ट है हमारा थर्टी फाइव क्वेश्चन नंबर, तो इसमें कहा गया कि संसदीय प्रक्रिया में अंत प्रवर्धन से तात्पर्य है, तो अंत प्रवर्धन के बारे में हमको बताना है। तो ए ऑप्शन है कि संसद सदस्यों को आपस में विनम्र एवं स्वीकार्य व्यवहार बनाए रखना, बी है कि अध्यक्ष द्वारा किसी भी सदस्य को बोलने के लिए अधिकृत करना, सी है किसी सरकारी अधिकारी से किसी नीति या कार्य के विवरण की मांग करना, और डी है इनमें से कोई नहीं। तो देखो ये हमारा सी वाला ऑप्शन सही है, क्योंकि किसी भी जो सरकारी अधिकारी से किसी नीति या कार्य के विवरण की मांग करने से संबंधित है अंतर प्रवर्धन, ठीक है। तो हमारा सी वाला ऑप्शन सही हो गया। नेक्स्ट है हमारा थर्टी सिक्स क्वेश्चन नंबर, तो इसमें कहा गया कि राज्यसभा अनुच्छेद 312 के अंतर्गत अखिल भारतीय सेवाओं के सृजन कर सकती है, ठीक है। तो फर्स्ट है कि एक तिहाई बहुमत के द्वारा, बी है हमारा साधारण बहुमत से, सी है दो तिहाई बहुमत से, और डी है कि आधे से आधे सदस्यों के बहुमत द्वारा। तो देखो ये सी वाला ऑप्शन सही है, क्योंकि इसमें जो होता है ये दो तिहाई बहुमत की आवश्यकता होती है, कोई भी अखिल भारतीय सेवा का सृजन अगर करना होगा होगा तो ये 312 के आर्टिकल में इसका प्रोविज़न किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, तो इसमें कहा गया कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद बीस दो में वर्णित दोहरा दंड का प्रावधान लिया गया है, तो किस देश से लिया गया है? तो ए ऑप्शन है अमेरिका, बी है ब्रिटेन, और सी है हमारा ऑस्ट्रेलिया, और डी है कि जर्मनी के वीमार संविधान से। तो देखो ये ए वाला ऑप्शन सही है, जो अमेरिका है यूएसए से लिया गया है, जो दोहरा दंड का प्रावधान है इसमें, जो आर्टिकल ट्वेंटी टू में वर्णित है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, तो इसमें कहा गया कि कौन सा उपबंध और संविधान संशोधन है, ठीक है, तो उसके बारे में हमको मिलान करना है। तो एट्टी नाइनवां संविधान संशोधन की बात करें तो राष्ट्रीय अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति आयोग की स्थापना। सेकेंड है कि नाइन्टी सेवनवां नाइन्टी सेवेंथ संशोधन ये सहकारी समितियों को संवैधानिक स्थान एवं संरक्षण प्रदान करना। और नाइन्टी सेकेंडवा संविधान तो ये मतलब आपको देखने को मिलेगा आठवीं सूची में चार अन्य भाषाएँ जोड़ी गई हैं। तो देखो ये देखो तीनों के तीनों स्टेटमेंट सही है, ठीक है। सत्तानवे सत्तानवे नाइन्टी सेवेंथ जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हुआ था इसके अंतर्गत सहकारी समितियों को संवैधानिक स्थान प्राप्त हुआ था और अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति आयोग की स्थापना एट्टी नाइन्थ जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हुआ था इसके अंतर्गत किया गया था और इसमें जो चार भाषाएँ जोड़ी गई थी, ठीक है, ये नाइन्टी सेकेंड संविधान संशोधन था, इसमें चार भाषाएँ लास्ट में जोड़ी गई थी जो मतलब बोडो, मैथिली, संथाली और डोंगरी, ठीक है। तो ये तीनों स्टेटमेंट सही है, तो हमारा डी वाला ऑप्शन इसका सही हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन। तो इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो फर्स्ट है कि संसद में राज्यों का प्रतिनिधित्व, सेकेंड है कि राजभाषा का प्रयोग, और छठी अनुसूची जनजाति क्षेत्रों का प्रशासन। तो उपरोक्त में से बताना है कि संशोधन साधारण बहुमत द्वारा किए जा सकते हैं। तो देखो छठी अनुसूची में जो जनजाति क्षेत्र का प्रशासन है इसका, इसमें अगर कोई संशोधन करना है तो साधारण बहुमत से कर सकते हैं, और जो राजभाषा का प्रयोग होता है, ठीक है, तो इसमें भी हम साधारण बहुमत से कर सकते हैं। लेकिन अगर हम ये संसद के राज्यों का प्रतिनिधित्व की बात करें तो इसके लिए हमें विशेष बहुमत की आवश्यकता होती है। तो ये हमारा गलत हो गया स्टेटमेंट, ठीक है। तो हमारा ये सेकेंड और थर्ड स्टेटमेंट सही है, तो ए वाला ऑप्शन इसका सही हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी। तो इसमें कहा गया कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो दिए गए कूट की सहायता से हमको उत्तर बताना है। तो कथन ए है कि वित्त आयोग के अध्यक्षों एवं सदस्यों जो सदस्य होते हैं उनकी योग्यता का निर्धारण भारत के राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। सेकेंड है कि वित्त आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। तो देखो अगर बात करें तो वित्त आयोग के जो अध्यक्ष और सदस्य होते हैं इसकी नियुक्ति तो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। तो हमारा सेकेंड वाला मतलब कारण तो इसका सही है, ठीक है, लेकिन ये फर्स्ट वाला जो कथन है ये गलत है, क्योंकि इसमें जो वित्त आयोग की जो योग्यता होती है इसका निर्धारण जो होता है वित्त आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों का, इसका निर्धारण जो है संविधान में उल्लिखित है दो दो सौ अस्सी आर्टिकल के अंतर्गत इसका उसकी योग्यताओं के बारे में स्पष्ट लिखा गया है। इसका, इसकी योग्यताएँ जो है राष्ट्रपति निर्धारित नहीं करता है, ठीक है। तो ये गलत हो गया हमारा, तो आर सही है और ए गलत है हमारा, ठीक है। तो हमारा डी वाला ऑप्शन इसका सही हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन। तो इसमें सुमेलित करना है, मंत्रालय दिए हुए हैं और संबंधित विभाग हैं, ठीक है। तो कौन सा विभाग किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो इसमें वाणिज्य मंत्रालय की बात करें तो आर्थिक कार्य विभाग, सेकंड बी है कि वित्त मंत्रालय तो राजस्व विभाग, रक्षा मंत्रालय की बात करें तो राजभाषा विभाग, और सामाजिक और न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय की बात करें तो लोक उद्यम विभाग, ठीक है। तो अगर इसमें हम बात करें तो देखो इसमें अगर हम बात करते हैं तो देखो जो ये आ, सही सुमेलित की बात करें तो इसमें ये बी वाला हमारा सही सुमेलित है, क्योंकि वित्त मंत्रालय ये राजस्व विभाग के अंतर्गत आता है, ठीक है। मतलब जो वित्त मंत्रालय है उसके अंतर्गत राजस्व विभाग आता है, तो हमारा ये बी वाला ऑप्शन तो सही हो जाता है इसका, ठीक है। लेकिन जो ये वाणिज्य मंत्रालय के अंतर्गत आर्थिक कार्य विभाग नहीं आता, ये वित्त मंत्रालय के अंतर्गत आता है। और अगर राजभाषा विभाग की बात करें तो ये गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है। और लोक प्रशासन, लोक उद्यम विभाग की अगर हम बात करें, ठीक है, तो ये आता है आपको जो भारी उद्योग एवं लोक उद्योग होते हैं, ठीक है, उसके अंतर्गत आता है। तो और सारे स्टेटमेंट हमारे गलत हैं इसमें, ठीक है, तो हमारा बी वाला ऑप्शन इसका सही हो गया, ठीक है, तो ये याद रखना। नेक्स्ट है सेवेंटी सेकेंड फोर्टी सेकेंड क्वेश्चन नंबर, तो इसमें कहा गया है कि अनुच्छेद 136 के तहत सर्वोच्च न्यायालय किस एक के निर्णय के विरुद्ध अपील के लिए विशेष इजाज़त नहीं दे सकता है। तो ए ऑप्शन है उच्च न्यायालय, ठीक है, बी है अधिकरण, सी है सैन्य न्यायालय और डी है जिला न्यायालय। तो इसमें जो सैन्य न्यायालय होता है, ठीक है, इसके अंतर्गत जो है ये जो विशेष अपील की जो इजाज़त देने की जो शक्ति होती है सुप्रीम कोर्ट की, तो उसके अंतर्गत ये नहीं दे सकता है सैन्य न्यायालय के संबंध में, ठीक है। अन्यथा जैसे कि हाई कोर्ट का कोई जजमेंट है, अधिकरण का जजमेंट है और जिला न्यायालय का जजमेंट है, ठीक है, तो उसके विरुद्ध ये दे सकता है, ठीक है, स्पेशल अपील के लिए। तो ये हमारा सी वाला ऑप्शन सही हो गया। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी थर्ड, तो इसमें एक मंत्री जो किसी राज्य विधानमंडल का सदस्य नहीं है उसे कितने दिनों के अंदर अनिवार्य रूप से किसी एक सदस्य सदन का सदस्य बनना पड़ेगा। तो ए ऑप्शन है हमारा कि एक सौ अस्सी दिन में, बी है नब्बे दिन में, सी है एक सौ बीस दिन में और डी है साठ दिन में। तो देखो इसका जो ए वाला ऑप्शन सही है, क्योंकि इसके लिए मैक्सिमम जो इसका टाइम पीरियड होता है कि 180 दिन तक ये रह सकता है, ठीक है। मंत्रिमंडल में अगर उसने तब तक जो किसी जैसे लोकसभा मतलब लोक विधानमंडल या फिर राज्य विधान परिषद में अगर उसने सदस्यता नहीं ली तो उसको वहाँ से बर्खास्त कर दिया जाएगा, ठीक है। यानी ये मैक्सिमम 180 दिन यानी कि छः मंथ होता है टाइम पीरियड, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, तो इसमें वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में 15 से उनसठ वर्ष की जनसंख्या का प्रतिशत कितना है। तो ए ऑप्शन है हमारा कि पैंसठ से सिक्सटी फाइव पॉइंट एट प्रतिशत और फिफ्टी नाइन पॉइंट फाइव प्रतिशत। सी ऑप्शन है कि सिक्सटी सिक्स टू सिक्सटी सिक्स छाछठ दशमलव दो प्रतिशत और डी ऑप्शन है कि हमारा साठ दशमलव तीन प्रतिशत। तो अगर हम पंद्रह से उनसठ वर्ष की जनसंख्या का प्रतिशत देखें तो 2011 की जनगणना के अनुसार ये हमारा तो साठ दशमलव तीन प्रतिशत होता है, ठीक है। तो हमारा ये डी वाला ऑप्शन इसका सही हो गया, ठीक है।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 45। तो इसमें कहा गया कि निम्नलिखित कथनों में से कौन से सही स्टेटमेंट हैं, ठीक है। तो फर्स्ट है कि साधारण विधेयक पर गतिरोध होने की स्थिति में राज्य विधानमंडल में संयुक्त बैठक का प्रावधान है। सेकेंड है कि साधारण विधेयक पर गतिरोध होने पर विधान परिषद उसे कुल 4 माह विलंब कर सकती है। तो देखो सेकेंड स्टेटमेंट तो सही है, क्योंकि पहली बार अगर विधेयक विधान परिषद में जाता है तो ये 3 माह का ठीक विलंब कर सकती है, और दूसरी बार जब पास होके जाता है तो 1 माह और मिलता है, तो टोटल ये 4 माह होते हैं, ठीक है। तो ये प्रोविज़न ये विधान परिषद के पास ये मतलब ये 4 महीने तक विलंब कर सकती है। लेकिन इसमें जो ये पहला वाला स्टेटमेंट है तो ये गलत है, क्योंकि संयुक्त बैठक का कोई भी प्रोविज़न नहीं होता है विधान राज्य विधानमंडल में, ठीक है। तो ये हमारा गलत हो गया, तो हमारा इसका ऑप्शन बी सही हो गया, सेकेंड स्टेटमेंट, सेकेंड ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा फोर्टी सेकेंड, तो इसमें कहा गया कि सिद्ध कदाचार और अक्षमता के आधार पर राज्य सूचना आयुक्त को हटाने के लिए राज्यपाल प्रकरण की जांच के लिए किस न्यायालय को संदर्भित करता है। तो ए ऑप्शन है जिला एवं सत्र न्यायालय, बी है कि उच्च उच्च न्यायालय, ठीक है, यानी हाई कोर्ट, और सी है उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट, और डी है इनमें से कोई नहीं। तो देखो ये हमारा बी वाला ऑप्शन सही है, क्योंकि जो हाई कोर्ट होता है, ठीक है, जो स्टेट का हाई कोर्ट होता है उसके पास ये जांच के प्रकरण के लिए राज्यपाल न्यायालय को संदर्भित करता है हाई कोर्ट को, ठीक है। तो हमारा बी वाला ऑप्शन सही हो गया। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 47। तो इसमें कहा गया कि निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए, जो बेमेल है उसके बारे में बताना है, ठीक है। तो मतलब एक बेमेल है वो मतलब गलत वाला हमको बताना है, ठीक है। तो झील और ताले दी, ताल दिए हुए हैं और जिला दिया हुआ है कि कहाँ पे कौन सी झील है। तो देवरिया की बात करें, देवरिया ताल तो ये गोरखपुर में, और कीठम झील की बात करें आगरा में, और बेला सागर की बात करें महोबा में, फुल्लर झील की बात करें तो पीलीभीत में। तो देखो ये अगर फुल्लर झील की बात करें तो पीलीभीत में पड़ती है, ठीक है, ये स्टेटमेंट सही है। बेला सागर महोबा में और कीठम झील है ये आगरा में है। लेकिन अगर देवरिया झील की बात करें तो ये गोरखपुर में नहीं है, ये आपको देखने को मिलेगी कन्नौज में, ठीक है। तो ये कन्नौज में देखने को मिलेगी। तो ये हमारा गलत हो गया, तो ए ऑप्शन, ए वाला ऑप्शन हमारा सही हो गया इसका, ठीक है, क्योंकि गलत पूछा गया है इसमें बेमेल, ठीक है। नेक्स्ट है 48। तो इसमें शारदा नहर से निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किन किन जिलों में सिंचाई की जाती है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट है पीलीभीत, सेकेंड है रायबरेली, और थर्ड है लखीमपुर खीरी, और फोर्थ है हमारा सीतापुर। तो अगर शारदा नहर की बात करें तो देखो पीलीभीत, रायबरेली, लखीमपुर खीरी और सीतापुर चारों जिलों में इससे सिंचाई की जाती है। तो हमारा डी वाला ऑप्शन सही हो गया। इसके अतिरिक्त अगर बात करें तो हरदोई में भी इससे सिंचाई की जाती है, प्रतापगढ़ हो गया, ठीक है, और रायबरेली हो गई। तो ये इत्यादि ज़िलों में भी ये मतलब ये बहुत मतलब उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी नहर है, तो ये मतलब इससे बहुत बड़े क्षेत्र को कवर करती है ये, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 49। तो इसमें कहा गया कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि गंगूबाई हंगल और सेकेंड है कि रोशन आरा बेगम और थर्ड है भीमसेन जोशी। तो उपयुक्त में से बताना है कि किसका संबंध किराना घराने से है। तो देखो ये जो गंगूबाई हंगल हैं, रोशन आरा बेगम है और भीमसेन जोशी हैं, तीनों लोगों का इससे संबंध है किराना घराने से। तो तीनों स्टेटमेंट हमारे सही हैं, तो बी वाला ऑप्शन इसका सही हो गया इसका, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा फिफ्टी क्वेश्चन नंबर। तो इसमें कहा गया कि उत्तर प्रदेश के उत्तरी एवं दक्षिणी जिले क्रमशः कौन कौन से हैं, ठीक है। तो उत्तरी और दक्षिणी जिले हमको बताना है उत्तर प्रदेश के। तो ए ऑप्शन है हमारा कि गौतम बुद्ध नगर एवं बलिया, बी है सहारनपुर सोनभद्र और सी है हमारा बलिया सोनभद्र और डी है गाजियाबाद सोनभद्र। तो देखो अगर सबसे उत्तरी ज़िले की बात करें तो ये सहारनपुर पड़ता है और सबसे जो दक्षिणी की बात करें तो सोनभद्र पड़ता है। तो हमारा बी वाला ऑप्शन सही हो गया। और अगर उत्तर और दक्षिणी ज़िले की बात करें तो देखो सबसे उत्तर में आपको ये तो हो गया दक्षिणी उत्तरी दक्षिणी, ठीक है, तो सहारनपुर सोनभद्र। और पूर्वी और पश्चिमी की बात करें तो सबसे पूर्वी बलिया आपको देखने को मिलेगा और सबसे जो पश्चिमी है ये शामली देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं क्योंकि ऐसे क्वेश्चन पूछे गए हैं पिछली बार और मतलब पूछ भी पूछे भी जा सकते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट नेक्स्ट है हमारा फिफ्टी वन क्वेश्चन नंबर। तो इसमें लोकगीत और क्षेत्र बताने हैं। तो फर्स्ट है कि सोहरा एवं कजरी और अवध में स्थित है, ठीक है। और बिरहा की बात करें तो पूर्वांचल और आल्हा की बात करें तो बघेलखंड। तो देखो आल्हा जो लोकगीत है ये बघेलखंड में गाया जाता है, बिरहा की बात करें तो ये पूर्वांचल में, लेकिन अगर सोहरा और कजरी की बात करें तो ये अवध में नहीं, ये बुंदेलखंड वाला जो क्षेत्र होता है, ठीक है, वहाँ पे देखने को मिलता है। तो ये गलत हो गया हमारा, तो दो और तीन स्टेटमेंट सही है, तो बी वाला ऑप्शन इसका सही हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है सेवेंटी फिफ्टी सेकेंड। तो इसमें कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन से सुमेलित नहीं है, ठीक है। तो विश्वविद्यालय है और इनकी स्थापना बताना है, उनका स्थापना वर्ष बताना है, ठीक है, कि कब उसकी स्थापना हुई है। तो ए ऑप्शन है हमारा इलाहाबाद विश्वविद्यालय उन्नीस सौ सॉरी अट्ठारह सौ सत्तासी और काशी हिंदू विश्वविद्यालय उन्नीस सौ सोलह, चौधरी चरण सिंह विद्यालय विश्वविद्यालय उन्नीस सौ पचासी और लखनऊ विश्वविद्यालय उन्नीस सौ इक्कीस, ठीक है। तो अगर बात करें तो इसमें देखो ये चौधरी चरण सिंह की बात करें जो ये विश्वविद्यालय है इसकी स्थापना की गई थी आपको देखने को मिलेगी उन्नीस सौ पैंसठ में, ठीक है, ना कि उन्नीस सौ पचासी में। तो ये हमारा गलत हो गया, तो सी वाला ऑप्शन हमारा गलत, मतलब कौन सुमेलित नहीं है यही पूछा गया है, तो हमारा सी वाला ऑप्शन सही हो गया। बाकी इलाहाबाद की बात करें तो अठारह सौ सत्तासी में इसकी स्थापना हुई, उन्नीस सौ सोलह में काशी हिंदू विश्वविद्यालय की और लखनऊ विश्वविद्यालय की उन्नीस सौ इक्कीस में, ठीक है। नेक्स्ट है फिफ्टी थ्री, तो इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा असत्य है, ठीक है। तो देखो गाइज इन चीज़ों का आप लोगों को ध्यान रखना है कि आ, सही पूछा गया है या मतलब गलत पूछा गया है, ठीक है।
तो हमको इसमें गलत बताना है। तो ए ऑप्शन है उत्तर प्रदेश का जो गुरु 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 पूर्णिमा उत्सव ऋषि व्यास से संबंधित है। बी ऑप्शन है कि राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र गाजियाबाद में स्थित है। सी कालपी नगर गंगा नदी के तट पर स्थित है और डी है महाराष्ट्र क्षेत्रफल में उत्तर प्रदेश से बड़ा है। तो देखो अगर महाराष्ट्र की बात करें तो महा महाराष्ट्र जो है थर्ड लार्जेस्ट है, ठीक है। राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और यूपी चौथी पोजीशन पे आता है क्षेत्रफल में, ठीक है। तो ये हमारा स्टेटमेंट गलत है, लेकिन जो कालपी नगर की बात करें, ठीक है, तो ये यमुना नदी के किनारे है, ना कि गंगा के किनारे, तो यही हमारा गलत हो गया, तो सी वाला ऑप्शन सही हो गया हमारा, ठीक है। और बाकी अगर बात करें तो जैविक केंद्र की, तो ये गाजियाबाद में है राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र। और गुरु गुरु पूर्णिमा जो होती है ये मतलब ऋषि व्यास से संबंधित है उत्तर प्रदेश में, ठीक है। नेक्स्ट है फिफ्टी फोर क्वेश्चन नंबर, तो इसमें कहा गया कि उर्दू को उत्तर प्रदेश की द्वितीय भाषा के रूप में सरकारी मान्यता प्रदान की गई थी। तो ए ऑप्शन है हमारा उन्नीस सौ सत्तासी में, बी है उन्नीस सौ नवासी में और सी है उन्नीस सौ बयासी में और डी है उन्नीस सौ बानवे में। तो देखो ये हमारा बी वाला ऑप्शन सही है, जो उन्नीस सौ नवासी में जो सरकारी भाषा के रूप में मान्यता दी गई थी उर्दू को, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा फिफ्टी फाइव क्वेश्चन नंबर, तो इसमें स्थल और जिला बताना है, इसमें एक सूची एक को सूची दो से मिलान करना है। तो बरन की बात करें तो ये बुलंदशहर, बसरखेड़ा की बात करें शाहजहाँपुर, राजघाट की बात करें एटा और अंतर अतरंजी खेड़ा की बात करें तो वाराणसी। तो देखो इसमें जो राजघाट है ये वाराणसी में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, और अतरंजी खेड़ा ये एटा में है, ठीक है। और बसरखेड़ा की बात करें तो ये आपको बासरखेड़ा शाहजहाँपुर में है और बरन ये बुलंदशहर में है, ठीक है। तो ये हमारे सुमेलित हो गए। तो हमारा एक दो चार तीन होना चाहिए स्टेटमेंट, एक दो एक दो चार तीन, तो हमारा ये सी वाला ऑप्शन इसका सही हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स, तो इसमें कहा गया कि राष्ट्रीय उद्यमिता एवं लघु विकास संस्थान स्थित है। तो फर्स्ट है कि प्रयागराज में, बी है हमारा कि वाराणसी में और सी है गाजियाबाद में, डी है गौतम बुद्ध नगर में। तो देखो ये इसका डी वाला ऑप्शन सही, ये गौतम बुद्ध नगर में देखने को मिलेगा, जो हमारा राष्ट्रीय उद्यमिता एवं लघु व्यवसाय विकास संस्थान है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट है हमारा फिफ्टी सेवन क्वेश्चन नंबर, तो इसमें कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन से उत्तर प्रदेश की पेयजल परियोजनाएं हैं। तो Gomti barrage first statement, second है लवकुश बैराज और थर्ड है हमारा गोकुल बैराज। तो ये तीनों आपको पेयजल परियोजनाएं देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो हमारा ये डी वाला ऑप्शन सही हो गया। नेक्स्ट है फिफ्टी एट, तो इसमें बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है, ठीक है। तो फर्स्ट है कि वे कृषक कृषक जिनके पास दो हेक्टेयर से कम भूमि है उन्हें सीमांत कृषक कहा जाता है। सेकेंड है कि उत्तर प्रदेश में शस्य जलवायु क्षेत्रों की संख्या नौ है। तो देखो सेकेंड स्टेटमेंट तो सही है क्योंकि उत्तर प्रदेश में जो शस्य जलवायु क्षेत्र हैं, ठीक है, एग्रो क्लाइमेटिक जोन, तो ये नौ हैं। और ये हमारा फर्स्ट वाला स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि जो सीमांत किसान होते हैं उनके पास जो एक हेक्टेयर से कम भूमि होती है उन्हें जो है सीमांत किसान कहा जाता है, लेकिन जिसके पास दो हेक्टेयर या दो हेक्टेयर से कम होती है तो इन्हें लघु किसान कहा जाता है, ठीक है। तो ये हमारा सेकेंड स्टेटमेंट सही है, तो बी वाला ऑप्शन इसका सही हो गया। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन। तो इसमें कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन से युग्म सुमेलित नहीं है। तो नगर और उपनग उपनाम के बारे में हमको बताना है। तो ए ऑप्शन है कि हमारा आमों का नगर मलिहाबाद, बी है ताला नगरी अलीगढ़ और पूर्व का सिराज जौनपुर और डी है पीतल नगरी, तो ये बरेली। तो देखो अगर सुमेलित नहीं की बात करें तो इसमें जो ये पीतल नगरी है ये बरेली को नहीं कहा जाता है, ये पीतल नगरी आपको देखने को मिलेगी मुरादाबाद को कहते हैं, ठीक है। तो ये हमारा गलत हो गया, तो हमारा डी वाला ऑप्शन इसका सही हो गया। बाकी जो आमों के नगर की बात करें तो ये मलिहाबाद में है, ताला नगरी अलीगढ़ में है, पूर्व का सिराज जौनपुर में है, ठीक है। तो ये आ, सही हमारा डी वाला ऑप्शन इसमें सही हो गया जो सुमेलित नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा सिक्सटी क्वेश्चन नंबर। तो इसमें जब कोई ऋण लंबे समय जब कोई ऋण लंबे भुगतान अवधि एवं कम ब्याज जैसी आसान शर्तों पर प्राप्त किया जाता है तो उसे आ, कहा जाता है। तो क्या कहा जाता है? ए ऑप्शन है सॉफ्ट लोन, बी है हॉट मनी, सी है हमारा हार्ड लो, हार्ड लोन और डी है कि इनमें से कोई नहीं। तो इसे देखो सॉफ्ट मनी कहते हैं कि जो ऋण लंबे जो कोई ऋण जो होता है जो ये लंबे भुगतान अवधि उसको मिलती है और ब्याज भी कम पड़ता है तो उसे सॉफ्ट लोन कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है सिक्सटी वन क्वेश्चन नंबर। तो इसमें कहा गया कि निम्नलिखित युग्मों पर कौन से सही सुमेलित हैं, ठीक है। तो इसमें देखो ये बोर्ड दिए हुए हैं और मुख्यालय हैं, तो उसको सुमेलित करना है हमको। तो देखो अगर बात करें तो राष्ट्रीय मत्स्य बोर्ड की बात करें हैदराबाद में, राष्ट्रीय अंगूर प्रसंस्करण बोर्ड की बात करें तो ये पुणे में, और राष्ट्रीय जूट बोर्ड की बात करें तो बेंगलुरु में। तो देखो ये राष्ट्रीय मत्स्य विकास बोर्ड की बात करें तो ये हैदराबाद में है, ये तो स्टेटमेंट हमारा सही है। सेकंड भी सही है क्योंकि राष्ट्रीय अंगूर प्रसंस्करण प्रसंस्करण जो बोर्ड है ये पुणे में है, लेकिन ये राष्ट्रीय जूट की बात करें, राष्ट्रीय जूट बोर्ड ये कोलकाता में देखने को मिलता है। तो ये हमारा गलत हो गया थर्ड वाला स्टेटमेंट, तो हमारा एक और दो सही है, ठीक है। तो ए वाला ऑप्शन हमारा सही हो गया, एक और दो स्टेटमेंट, ठीक है। नेक्स्ट है सिक्सटी सेकेंड। तो इसमें कहा गया कि निम्नलिखित में से किस वर्ष राष्ट्रीय निवेश निधि की स्थापना की गई थी? तो ये राष्ट्रीय निवेश निधि की स्थापना कब की गई थी? तो ए ऑप्शन है हमारा जनवरी 2005 में, बी है मार्च 2007 में, जनवरी 2010 में, मार्च 2010 में। तो देखो ये ए वाला ऑप्शन सही है क्योंकि जनवरी 2005 में इसकी स्थापना की गई थी राष्ट्रीय निवेश निधि की, ठीक है।
नेक्स्ट है सिक्सटी थ्री, तो इसमें वित्तीय जिम्मेदारी एवं प्रबंधन अधिनियम वर्ष दो हज़ार तीन में लागू हुआ, जिसका उद्देश्य था। तो ए ऑप्शन है हमारा कि राजकोषीय लाभ हासिल करना, सेकंड है कि राजस्व घाटा समाप्त करना, सी है कि मुद्रा स्फीति को नियंत्रित करना और डी है कि राजकोषीय घाटा समाप्त करना। तो देखो जो बजट प्रबंधन अधिनियम आया था 2003 का, तो इसका काम था कि मतलब राजस्व घाटा को समाप्त करने के लिए ये आया था, ठीक है। तो हमारा ये बी वाला ऑप्शन सही हो गया इसका, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर, तो इसमें लघु अवधि ऋण दिया जाता है। तो लघु अवधि ऋण का की कितनी अवधि होती है? तो हमारा फर्स्ट ए ऑप्शन है कि अधिकतम पंद्रह वर्ष, अधिकतम पंद्रह माह के लिए, बी है हमारा कि दो से पाँच वर्ष के लिए, और सी है एक से तीन वर्ष के लिए, और डी है चार से पाँच वर्ष के लिए। तो देखो लघु अवधि की बात की जा रही है तो ये मैक्सिमम इसका टाइम पीरियड होता है पंद्रह माह, इससे ज़्यादा का नहीं होता है, ठीक है। तो हमारा ए वाला ऑप्शन इसका सही हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है सिक्सटी फाइव, तो इसमें सार्वजनिक उद्यम होते हैं, तो कौन से सार्वजनिक उद्यम होते हैं उनको कैसे हम पहचानेंगे, ठीक है। तो ए ऑप्शन है हमारा कि जिनका संचालन निजी क्षेत्रों द्वारा होता है, सेकंड बी है कि इन जिनका संचालन एवं नियंत्रण सरकार द्वारा होता है, और सी है कि जिनका संचालन निजी क्षेत्रों द्वारा तथा नियंत्रण सरकार द्वारा होता है, और डी है कि उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका देखो सी वाला ऑप्शन सही है, क्योंकि जिसका संचालन निजी क्षेत्रों द्वारा होता है लेकिन उस पर नियंत्रण जो होता है वो सरकार का होता है, तो हमारा ये सी वाला ऑप्शन सही हो गया इसका, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा सिक्सटी सिक्स क्वेश्चन नंबर, तो इसमें कहा गया कि भारत में पूंजी निर्माण के आंकड़े एकत्रित करने का कार्य किया जाता है, तो कौन पूंजी निर्माण के आंकड़े एकत्रित करने का कार्य करता है? तो ए ऑप्शन है भारतीय रिजर्व बैंक व केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, बी है हमारा भारतीय रिजर्व बैंक और state bank of India, C है भारतीय रिजर्व बैंक और डी है वित्त मंत्रालय। तो देखो ए वाला ऑप्शन इसका सही है क्योंकि भारतीय रिजर्व बैंक और जो सेंट्रल स्टेटिक ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, इसके द्वारा ये डेटा एकत्रित किया जाता है। नेक्स्ट है सिक्सटी सेवन क्वेश्चन नंबर, तो इसमें संगठन और मुख्यालय दिए हुए हैं, उनको सुमेलित, कौन सा सुमेलित नहीं है ये बताना है। तो एशियन विकास बैंक की बात करें टोक्यो, न्यू डेवलपमेंट बैंक की बात करें शंघाई, और ए आई आई बी बैंक की बात करें तो बीजिंग, और विश्व व्यापार संगठन की बात करें तो जेनेवा में मुख्यालय है इसका। तो देखो इसमें अगर बात करें तो देखो विश्व व्यापार संगठन यानी डब्ल्यू टी ओ जो होता है उसका, उसका जो मुख्यालय है जेनेवा में है, और जो एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक है, ठीक है, इसकी जो मुख्यालय है इसका बीजिंग में है, चाइना में, और ये न्यू डेवलपमेंट बैंक का शंघाई चाइना में है, ठीक है। लेकिन अगर एशियन विकास बैंक की बात करें तो इसका मुख्यालय चाइना में नहीं है, फिलीपींस मनीला, मनीला फिलीपींस में है, ठीक है। तो ये हमारा गलत हो गया, तो हमारा यही गलत पूछा गया है, ठीक है, कौन सुमेलित नहीं है, तो हमारा सी वाला ऑप्शन इसका सही हो गया। नेक्स्ट है सिक्सटी एट क्वेश्चन नंबर, तो निम्न पर विचार करें।
फर्स्ट है कि वन, सेकेंड जल, खनिज और सड़कें, ठीक है। तो इसमें से कौन से जो प्राकृतिक पूंजी के अंतर्गत सम्मिलित हैं, ठीक है। तो देखो वन ये प्राकृतिक है, जल भी प्राकृतिक स्रोत होता है इसका, और खनिज भी हमको प्राकृतिक रूप से प्राप्त होते हैं, लेकिन जो सड़कें होती हैं वो कृत्रिम रूप से बनाई जाती हैं, ठीक है, मानव के द्वारा। तो ये हमारा इसके अंतर्गत नहीं आएगा, तो हमारा एक, दो और तीन आएगा स्टेटमेंट, ठीक है। तो हमारा सी वाला ऑप्शन इसका सही हो गया। नेक्स्ट है हमारा सिक्सटी नाइन क्वेश्चन नंबर, तो इसमें कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन से सही हैं, ठीक है। तो वन के जीव संख्या का पिरामिड उल्टा होता है, ठीक है, और सेकेंड की प्रकाश संश्लेषण की दर लगभग तीस से पैंतीस सेंटीग्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पर अधिकतम होती है। तो यही सही बात है, जो तीस से जो पैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड जो होता है तापमान, ठीक है, तो उस पर जो प्रकाश संश्लेषण की दर अधिकतम होती है, ये सही है। और वन का जीव संख्या का पिरामिड जो होता है वो उल्टा होता है, क्योंकि उसमें क्या होता है कि वनों में बहुत पेड़ पौधे मिलते हैं, उस पर बहुत सारे जीव जीवित रहते हैं, ठीक है, तो उसे उल्टा वो उसका देखने को मिलता है इसमें, ठीक है। तो हमारा दोनों स्टेटमेंट सही है, तो सी वाला ऑप्शन इसका सही हो गया। नेक्स्ट है हमारा सेवेंटी क्वेश्चन नंबर, तो इसमें कहा गया कि ओडोंटोलॉजी निम्नलिखित में से किस एक अध्ययन से संबंधित है। तो फर्स्ट है कि अतिसूक्ष्म जीवों का अध्ययन, बी है अंग विज्ञान का अध्ययन, सी है पेशियों का अध्ययन और डी है दंत विज्ञान संबंधी अध्ययन। तो देखो अगर ओडोंटोलॉजी की बात करें तो इसमें दंत विज्ञान संबंधी अध्ययन किया जाता है, तो हमारा डी वाला ऑप्शन इसमें सही हो गया। और अगर अतिसूक्ष्म जीवों के अध्ययन की बात करें तो इसमें जो माइक्रोबायोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है, अंग विज्ञान का अध्ययन की अगर हम बात करें तो ये आपको देखने को मिलेगा जो अंग विज्ञान होता है ये और ऑर्गेनोलॉजी के अंतर्गत होता है, और जो मांसपेशियां होती है उसे मायो मायोलॉजी के अंतर्गत इसका अध्ययन किया जाता है इसमें, ठीक है। नेक्स्ट है सेवेंटी वन, तो इसमें कहा गया कि दंत वलक निम्नलिखित में से किस एक कैल्शियम यौगिक से बना होता है। तो कैल्शियम कार्बोनेट से, कैल्शियम सल्फेट से, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से या कैल्शियम फास्फेट से। तो देखो इसका डी वाला ऑप्शन सही है, क्योंकि ये जो दंत वलक होता है कैल्शियम फास्फेट से बना होता है और ये शरीर जो बॉडी होती है उसका सबसे कठोरतम अवयव होता है, ठीक है। तो ये डी वाला ऑप्शन सही हो गया। नेक्स्ट है हमारा सेवेंटी सेकेंड, तो इसमें निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो कथन ए में दिया हुआ है कि द्रवित पेट्रो, पेट्रोलियम गैस का प्रमुख घटक मीथेन होता है, और आर है कि मीथेन का सीधे प्रयोग में लाया जा सकता है। तो देखो मीथेन का जो है सीधे प्रयोग में लाया जा सकता है, उसको ये ज्वलनशील गैस होती है, तो गोबर गैस से जो गैस निकलती है, ठीक है, गाँव में आप लोगों ने देखा होगा, तो उससे जो गैस निकलती है तो उसको सीधा सीधे खाना बनाने में हम लोग यूज कर लेते हैं, ठीक है। तो ये हमारा आर तो सही है कारण, ठीक है। लेकिन ए की बात करें तो ये द्रवित पेट्रोलियम में अगर बात करें तो इसमें ब्यूटेन और प्रोपेन प्रोपेन मुख्य तत्व पाए, मुख्य जो गैस होती है, ठीक है, मीथेन नहीं होती इसमें, तो ये हमारा गलत हो गया। तो हमारा ये डी वाला ऑप्शन सही हो गया, ए गलत है परंतु आर सही है, ठीक है, तो हमारा डी वाला ऑप्शन सही हो गया। नेक्स्ट है सेवेंटी थर्ड, तो इसमें कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन प्रतिस्कंदक विषों के प्रति विष प्रतिकारक के रूप में किया जाता है।
प्रतिकारक के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो vitamin A, vitamin B, vitamin E और vitamin A, vitamin C, vitamin E और विटामिन के। तो इसमें जो प्रति स्कंदक विषों के प्रति विष प्रतिकारक के रूप में प्रयोग किया जाता है तो ये विटामिन ई, विटामिन के होता है, ठीक है, जो ब्लड का थक्का जमाने में काम करता है। नेक्स्ट है सेवेंटी फोर, तो इसमें कहा गया कि निम्नलिखित वन्यजीव अभ्यारण्यों में से कौन सा एक सफ़ेद भालू के संरक्षण के लिए जाना जाता है? तो ए ऑप्शन है जल्दापारा, बी है हमारा घटप्रभा और सी है डचीग्राम और मेरीन पार्क डी ऑप्शन, ठीक है। तो इसका देखो सी वाला ऑप्शन सही है, जो दचीग्राम होता है, ठीक है, इसी के द्वारा इसमें जो सफ़ेद भालू पाए जाते हैं और यहाँ एक मतलब जो हिरन भी पाया जाता है, कस्तूरी मृग, ठीक है, तो ये भी आपको वहाँ देखने को मिलेगा दचीग्राम में, ये जम्मू कश्मीर में पड़ता है। नेक्स्ट है सेवेंटी फाइव क्वेश्चन नंबर, तो इसमें कहा गया कि जैव विविधता को अल्फ़ा, बीटा और गामा नामक श्रेणियों में विभाजित किया जाता है, तो यह विभाजन किया गया था, तो किसने इसका विभाजन किया था? तो ए ऑप्शन है रेमंड और दासमैन ने, बी है अब हमारा डी आर बैरिस ने और सी है कि विपटेलर विपटेकर द्वारा और डी है कि सी जे बैरे द्वारा। तो इसका देखो ये सी वाला ऑप्शन सही है क्योंकि ये जैव विविधता का जो विभाजन किया गया था विपटेकर के द्वारा उन्नीस सौ बहत्तर में किया गया था, ठीक है, इन्हें अल्फ़ा, बीटा और गामा के रूप में विभाजित किया गया था। नेक्स्ट है सेवेंटी सिक्स, तो इसमें कहा गया कि पत्तनों में कौन सा स्वेज नहर का सबसे दक्षिणी पत्तन है? तो पोर्ट स्वेज है, पोर्ट फौद है, पोर्ट तौफीक है और पोर्ट सईद है। तो अगर आ, सबसे दक्षिण दक्षिणी पत्तन स्वेज नहर का की बात करें तो ये पोर्ट जो स्वेज होता है, ठीक है, तो ये पोर्ट स्वेज सबसे दक्षिणी पत्तन है और सबसे उत्तरी की बात करें तो इसमें तो ये पोर्ट शहीद होता है और ये दोनों पोर्ट जो आपको बीच में पड़ते हैं, ठीक है, तो हमारा ए वाला ऑप्शन इससे संबंधित सही हो गया। नेक्स्ट है हमारा सेवेंटी सेवन क्वेश्चन नंबर, तो इसमें खाद्य श्रृंखला में चींटी आती हैं, तो ए ऑप्शन है प्राथमिक उपभोक्ता की श्रेणी में, बी है द्वितीयक उपभोक्ता की श्रेणी में और सी है अप अपघटक की श्रेणी में और डी है ए और सी दोनों, मतलब अपघटक और जो प्राथमिक दोनों की श्रेणी में। तो ये हमारा डी वाला ऑप्शन सही है। जो ये चींटी होती हैं ये अपघटक का भी काम करती हैं और प्राइमरी कंज्यूमर का भी काम करती हैं, तो ये दोनों श्रेणी में रखी गई हैं। नेक्स्ट है सेवेंटी एट, तो इसमें प्राकृतिक स्रोतों से वैश्विक मीथेन उत्सर्जन का सर्वाधिक भाग उत्सर्जित उत्सर्जित होता है। तो किस किस मतलब जो प्राकृतिक स्रोत होते हैं उसमें सबसे ज़्यादा मीथेन मतलब सबसे ज़्यादा मीथेन किस भाग से उत्सर्जित होता है? तो ए ऑप्शन है हमारा पालतू पशुओं से, बी है कोयले के खनन से और सी है आर्द्र भूमियों से और डी है धान के खेत से। तो अगर सबसे ज़्यादा।
बात करें मीथेन उत्सर्जन का तो हमारा सी वाला ऑप्शन सही है, जो आर्द्र भूमियाँ होती हैं, ठीक है, इनसे सबसे ज़्यादा होता है, लगभग 76% आपको ये देखने को मिलेगा, मीथेन का उत्सर्जन होता है आर्द्र भूमियों से। नेक्स्ट है 79 क्वेश्चन नंबर, तो इसमें कहा गया कि वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या के अनुसार दो दो हज़ार ग्यारह की जनसंख्या के अनुसार उत्तर प्रदेश के न्यूनतम जन घनत्व वाले तीन जिले क्रमशः कौन-कौन से हैं? तो ए ऑप्शन है ललितपुर, सोनभद्र, हमीरपुर, और बी है सोनभद्र, हमीरपुर, ललितपुर, और ललितपुर, हमीरपुर, सोनभद्र, और ललितपुर, महोबा, सोनभद्र। तो देखो ये हमारा ए वाला ऑप्शन सही है, जो ये ललितपुर, सोनभद्र, हमीरपुर में ये आपको देखने को मिलेंगे। ललितपुर में ये लगभग जो लगभग नहीं, श्योर बिल्कुल बता रहा हूँ यार, लगभग नहीं है, ठीक है। जो ललितपुर में है ये इसका घनत्व अगर देखें तो 242 है, ठीक है, प्रति 1000 जो पुरुष होते हैं, मतलब जनसंख्या होती है, और जो ये 270 आपको सोनभद्र में देखने को मिलेंगे और 275 आपको इसमें देखने को मिलेगा, मतलब 1000 में नहीं, वो जो वर्ग किलो वर्ग किलोमीटर में देखने को मिलेंगे, ठीक है, एक वर्ग किलोमीटर में 242 व्यक्ति पर वर्ग किलोमीटर में, ठीक है, तो 270 और 275, तो ये तीनों में आपको देख सकते हैं। नेक्स्ट है 80 क्वेश्चन नंबर, तो इसमें कहा गया कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में महिला साक्षरता में कानपुर नगर की साक्षरता लखनऊ से अधिक है। सेकेंड है कि उत्तर प्रदेश में न्यूनतम साक्षरता वाला जिला बलरामपुर है। तो कौन सा स्टेटमेंट इसमें सही है, ठीक है। तो देखो सेकेंड वाला स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि जो उत्तर प्रदेश में न्यूनतम साक्षरता वाला जिला की बात करें तो ये श्रावस्ती है, ठीक है, तो ये श्रावस्ती है, तो ये हमारा गलत हो गया। और फर्स्ट वाला स्टेटमेंट सही है, क्योंकि इसमें जो आ, महिला साक्षरता है उत्तर प्रदेश में तो कानपुर नगर में सबसे ज़्यादा है, लखनऊ में उससे कम है, ठीक है। तो ये हमारा स्टेटमेंट सही है फर्स्ट वाला, तो ए वाला ऑप्शन सही हो गया। और उत्तर प्रदेश में अगर महिला साक्षरता की बात करें तो ये सत्तावन दशमलव दो प्रतिशत देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये हमारा ए वाला ऑप्शन इसका सही हो गया। तो ये हमारे थे आज का इतना ही हमारा था, 80 क्वेश्चन तक हम लोगों ने सॉल्व कर लिए हैं। आज लगभग 65 क्वेश्चन हम लोगों ने सॉल्व किए हैं, ठीक है। कल 60 क्वेश्चन बचे हैं तो उसको सॉल्व कर लेंगे, और आगे जो होगा तो हमारा 50-50 क्वेश्चन का वीडियो आएगा, ठीक है। तो उसको आप लोग एंजॉय कर सकते हैं। और आप लोग भी बताइए कि आप लोगों को फिल फुल वीडियो चाहिए तो उसको भी बनाने की कोशिश करूँगा अगर बना पाऊँगा, ठीक है। और नहीं तो आप बताइए जैसा भी आप लोगों को सूटेबल लगे, 50 का चाहिए या दो वीडियो एक टेस्ट सीरीज के चाहिए कि एक ही वीडियो चाहिए या चार पार्टों में चाहिए, जैसा भी आप लोग बताएंगे वैसे हम लोग डिस्कस कर लेंगे, ठीक है।
क्योंकि ये तो अपना ही चैनल है चैनल है यार, और अपने लोग फैमिली की तरह काम करते हैं, तो हम लोग ऐसे ऐसे अच्छे से अपना जो है इसको मैनेज करेंगे, जैसा आप लोगों को सूटेबल लगे वैसा ही हम करेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। और अब तो PCS की डेट भी डिक्लेयर हो गई है, ठीक है, चौबीस अक्टूबर, तो आप लोग प्रिपेयर होना चालू कर दीजिए, ठीक है, अच्छे से प्रिपेयर हो। और जितने भी लोग यहाँ से तैयारी करो, मैं सोच रहा हूँ कि आप सभी लोग मेंस दे, इस बार मेंस लिखो, ठीक है, क्योंकि मैं जितना करवाऊँगा अगर आप उतना अच्छे से दो तीन बार ये जो वीडियो डालूँगा, ठीक है, उसको दो तीन बार अगर रिवाइज़ करके आप देख लेंगे तो कुछ नहीं पढ़ना पड़ेगा। मेरा करंट अफेयर देख लीजिए ये, और थोड़ा बहुत और अदर अदर पत्रिकाएं तो आप लोग लेते ही होंगे, तो थोड़ा बहुत इधर उधर से देखो, ज़्यादा जो है ऑनलाइन भी मत पढ़िएगा, ठीक है, अपना ऑफलाइन भी थोड़ा सा पढ़िए, तो ऑफलाइन से भी कनेक्टिविटी रखिए थोड़ी सी, ठीक है, तो दोनों चीज़ों से करिए। और यहाँ मैं ध्येय की ये टेस्ट सीरीज और दृष्टि की दोनों करवा दूंगा, तो आप लोग यहाँ से अच्छे से आपका जो तैयार हो जाएगा, ठीक है। तो बाकी आप थोड़ा बहुत अपना रिवाइज़ करते रहिए जो भी स्टैटिक पोर्शन है, और अपना आंसर राइटिंग भी करिए, क्योंकि अभी बहुत टाइम है प्री में, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।